नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel jammu ki shaan में। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बहुत सारी टेक्नोलॉजी की वीडियो दिखाई हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपको अपनी पुरानी परंपरा दिखाऊंगा, जिसमें कि पुराने हम लोग बैलों को जोत कर खेती बाड़ी का काम करते हैं। तो वैसे तो आजकल ये जो बीज है ये तो सरकारी बीज है, आजकल टेक्नोलॉजी चेंज होने की वजह से आजकल नए नए बीज चले हैं जो कि काफ़ी अच्छी पैदावार देते हैं, काफ़ी अच्छा फल इसमें लगता है। सामने आप देख रहे हैं, सामने अभी बैलों को हमने जोता है, तो बैलों के साथ हम कैसे खेती बाड़ी करते हैं ये वीडियो में आज हम आपको पूरा दिखाने वाले हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए बहुत सारी वीडियो लेकर आते हैं और बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजी भी आपको दिखाते हैं और म्यूज़िक वीडियो तो हमारी आती ही रहती हैं। और साथ साथ में हम आपको गांव की परंपरा और गांव का पूरा रीति रिवाज, गांव की शादियाँ, बहुत सारी वीडियो हमने यात्राओं की वीडियो हम आपको दिखाते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको जो हमारी पुरानी टेक्नोलॉजी से हम पुरानी परंपरा से हम जो खेतीबाड़ी करते हैं उसी के रिगार्डिंग हमारी आज की वीडियो है। तो अभी बने रहिए हमारी वीडियो में, हम आपको लेके जाते हैं और दिखाते हैं हमको आपको कि कैसे हम बैलों के साथ खेतों को हल जोतते हैं और कैसे हम खेतीबाड़ी करते हैं। तो दोस्तों, आज के काम की शुरुआत हमने पंचुल से की। पंचुल शर्मा, इनका अलग से एक YouTube channel भी है, पंचुल गाइड जिसका नाम है, जिस पर इनकी बहुत सारी कविताएं आती रहती हैं और जो भी एक्टिविटीज़ इनकी होती है वो सब उस पर आती रहती हैं। तो दोस्तों, उस पर विजिट कीजिएगा पंचुल गाइड और उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इनको प्यार दीजिएगा अपना। तो देखिए दोस्तों, इनको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है हर काम के लिए। जब भी हम कोई काम करने के लिए जाते हैं तो पंचुल हमारे साथ चला जाता है और काम में काफ़ी इंटरेस्ट रखता है। तो आज जैसे ही हमने बैलों को जोता तो पंचुल कह रहा था कि मुझे भी सबसे पहले मैं बैलों को चलाऊंगा और मैं हल चलाना भी सीखूंगा। तो दोस्तों, हमने बैलों को जोता और ये पंचुल अभी हल जोत रहा है, इनके साथ बैलों के साथ एंजॉय कर रहा है। इतना तो आता नहीं है इसको, क्योंकि एज इसकी अभी चार से पाँच साल के बीच में है, काफ़ी छोटा है, लेकिन इसकी जितनी भी हमारी पुरानी परंपरा होती है उसमें बहुत ही ज़्यादा रुचि रखता है। तो दोस्तों, अभी हम पंचुल से बातचीत करते हैं कि इसको कितना मज़ा आया है बैलों को चलाने में और कितना एंजॉय इन्होंने किया है। तो चलिए पंचुल जी से बातचीत कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको इस टेक्नोलॉजी के बारे में थोड़ा सा जानकारी प्रोवाइड करेंगे।
आपने क्या किया?
दांत भाई।
तेरे को आते हैं?
हाँ।
हैं?
हाँ सीख लिए।
पूरे सीख लिए?
हाँ।
काम आ गया पूरा?
हाँ।
इतना काम कर देता है? तू स्ट्रांग है क्या?
हाँ। मुझे ये मुझे पता है पहले से ही कि दांत कैसे आते हैं।
वेरी गुड वेरी गुड नाम क्या है आपका?
पंचल शर्मा।
अच्छा। ये सिर पे क्या लगाया आपने?
लगाई है चादर।
नहीं, ये साफा होता है।
साफा भी लगाया हुआ है।
क्यों लगाया साफा?
काम कर रहा था।
काम करने के लिए साफा लगाना पड़ता है।
हाँ।
क्यों लगाते हैं काम करने के लिए साफा?
<laughs> ऐसे मज़ा नहीं आता।
ऐसे मज़ा नहीं आता काम करने में?
हाँ।
साफा लगा के मज़ा आता है?
हाँ।
दोस्तों, ये थे पंचुल शर्मा, जिनसे आपने बातचीत करी। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया इन्होंने हमारे काम काज खेती बाड़ी के काम काज में काफ़ी एंजॉय इन्होंने किया। तो दोस्तों, अभी हम आपको बता दें, आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि जम्मू कश्मीर में इस टाइम मक्की की खेती की खेती चल रही है। तो जम्मू कश्मीर की बात करूँ तो जम्मू कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा पैदावार मक्की की होती है और साथ में बीट की भी काफ़ी पैदावार होती है। राइस भी जम्मू कश्मीर में काफ़ी मात्रा में होते हैं। तो मक्की के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मक्की के साथ राजमा, जो कि जम्मू कश्मीर के काफ़ी मशहूर माने जाते हैं, जिसको लोग काफ़ी स्वादिष्ट भी होते हैं खाने के लिए और बाहर के लोग भी काफ़ी पसंद करते हैं। पूरे हिंदुस्तान में राजमा को काफ़ी पसंद किया जाता है। तो जम्मू कश्मीर में जब मक्की की खेती होती है तो उसी के साथ ही राजमा भी हम डाल देते हैं और उसी के साथ ही इसको लगा दिया जाता है। चार से पाँच महीनों में जब खेती तैयार होती है तो उसके साथ राजमा भी तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसे इस टाइम लॉकडाउन भी चल रहा है जो कि बीमारी काफ़ी ज़्यादा फैल चुकी है। तो मैं सभी लोगों को एक मैसेज दूंगा कि सभी लोग अपने घर में रहें और बाहर जाना है तो मास्क का इस्तेमाल करें। तो हमारे यहाँ तो खेतीबाड़ी का काम कर रहे हैं लोग तो बाहर कम ही निकलते हैं, अपने ही घर में खेतीबाड़ी के काम में लोग लगे हुए हैं। तो काफ़ी अच्छा भी लगता है, मुझे भी काफ़ी इंटरेस्ट है कि खेतीबाड़ी का काम करना मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैक्सिमम लोग यहाँ मशीन से ही काम करते हैं, लेकिन इस टाइम मशीन ना मिलने की वजह से हमने अपने पुरानी परंपरा से ही मक्की की खेती की शुरुआत करी है। हमने पाँच बजे सुबह काम शुरू किया था, अभी इस टाइम साढ़े ग्यारह बज चुके हैं। थोड़ी ही देर में हम अपना काम ख़त्म करके फिर रेस्ट लेंगे और शाम को फिर से दोबारा खेतीबाड़ी का काम शुरू करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारे पहाड़ी क्षेत्रों का रहन सहन है। यहाँ पर वातावरण भी शुद्ध रहता है और कहीं भी ऑक्सीजन की कमी बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर पेड़ पौधे काफ़ी हरे भरे रहते हैं और खेतीबाड़ी भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में की जाती है। तो हम लोग मैक्सिमम अपनी खेतीबाड़ी करके ही अपना खाना तैयार करते हैं, क्योंकि हमें इतना ज़रूरत नहीं पड़ती बाहर से कुछ लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी बड़े खेत होते हैं। खेतों में पहले मक्की बोई जाती है, खरीफ की फसल और रबी की फसल दोनों यहाँ पर दो फसलें होती हैं। छः महीने के लिए एक फसल लगा दी जाती है और छः महीने के बाद दूसरी फसल भी लगा दी जाती है, जहाँ सरसों का साग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। अभी जैसे मक्की की खेती चल रही है, उसके बाद जैसे ही मक्की की कटाई होगी, उसके बाद हम बीट और उसके साथ में सरसों का साग लगाया जाएगा, जो कि सर्दियों के मौसम में यहाँ सरसों का साग काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और मक्की की रोटी के साथ सरसों का साग काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो दोस्तों, आई होप आपको ये हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपको मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय डुग्गर, जय मां डोगरी।